हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों आज हम जो टॉपिक देखने वाले हैं हमारा रेजिस्टेंस है, रेजिस्टिविटी ऑफ कंडक्टर। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था, ये मान लो एक कंडक्टर की ज़रूरत पड़ती है। अगर कंडक्टर होगा, कंडक्टर में लो रेजिस्टेंस होता है, जिसके कारण करंट क्या होता है, आराम से एक, एक एंड से दूसरे एंड पे क्या होता है, फ्लो होता है। दोस्तों ये चीज़ें मैंने आपको बताई थी। दोस्तों जब तक मैं इस कंडक्टर के ऊपर पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई नहीं करूंगा, क्योंकि आपको पता है कि एक जगह हायर होगा, एक जगह क्या होगा, लोअर हो, लोअर होगा। और जब हायर और लोअर डिफरेंस होगा तभी क्या होगा दोस्तों, करंट फ्लो होना स्टार्ट होता है। अगर डिफरेंस नहीं है तो करंट फ्लो होना स्टार्ट नहीं होगा। तो जैसे ही मैं इस पर पहले सब, जब तक मैंने इस पर पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट नहीं किया, पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई नहीं किया, तब तक इसके अंदर का जो इलेक्ट्रॉन होगा वो रैंडम मोशन परफॉर्म करेगा। रैंडम मोशन मतलब दोस्तों इलेक्ट्रॉन कहीं भी घूमेगा, इधर उधर जहां उसकी मर्जी करेगी वहां घूमता रहेगा। जैसे ही दोस्तों मैं इसके ऊपर क्या अप्लाई करूंगा, पोटेंशियल डिफरेंस, मतलब यहाँ जैसे ही मैं सेल लगा दूंगा तो दोस्तों जो चार्ज होगा, आपको पता है जो चार्ज पॉजिटिव टू नेगेटिव कहाँ फ्लो होता है, पॉजिटिव टू प्लस से माइनस की तरफ, मतलब higher potential to lower potential. पर दोस्तों जो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन होता है, electron always flow from lower potential to higher potential. जो इलेक्ट्रॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो होता है दोस्तों, ये नेगेटिव टू पॉजिटिव, मतलब lower potential to higher potential. तो दोस्तों जब इसके अंदर सबसे पहले जो इसके अंदर का इलेक्ट्रॉन है दोस्तों, जो इसके अंदर का इलेक्ट्रॉन है वो कैसा होता है, रैंडम मोशन परफॉर्म करता है। कैसा मोशन परफॉर्म करता है, रैंडम मोशन। जैसे ही मैंने इस पर पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया वैसे ही इलेक्ट्रॉन फ्लो होना ऐसे स्टार्ट हो गया। ओके दोस्तों, जैसे ही वो फ्लो होना स्टार्ट हो गया तो आपको पता है जब इलेक्ट्रॉन किसी कंडक्टर में से फ्लो होना स्टार्ट होगा तो उसी का मतलब करंट भी फ्लो होना स्टार्ट होगा। विदाउट इलेक्ट्रॉन के फ्लो हुए करंट फ्लो नहीं हो सकता दोस्तों। इसीलिए मैंने इसके दोनों एंड से पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया कि जैसे मैं दोस्तों आपको बता चुका हूं, जब तक हम दो लेवल के बीच में डिफरेंस क्रिएट नहीं करेंगे तब तक कोई चीज़ फ्लो होता है नहीं फ्लो होता। इसीलिए मैंने एक जगह लोअर एक जगह हायर क्रिएट कर दिया और इसके कारण क्या होने लगा, इलेक्ट्रॉन फ्लो होने लगा, चार्ज फ्लो होने लगा और इसके कारण हमारा करंट भी क्या होने लगा, फ्लो होना स्टार्ट हो गया दोस्तों। बट दोस्तों जैसे आपको पता है, ये भी चीज़ें आपको मैं बता देता हूँ कि मान लो मैंने पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर दिया, अब ये इलेक्ट्रॉन फ्लो होना स्टार्ट हो गया, इलेक्ट्रॉन क्या होने लगा, फ्लो होना स्टार्ट हो गया। अब इलेक्ट्रॉन जब फ्लो होना स्टार्ट होगा तो इस कंडक्टर के अंदर, इस कंडक्टर के अंदर कुछ आयंस होंगे, कुछ एटम्स होंगे जिस जो इस इलेक्ट्रॉन के बीच में आएंगे और वो दोनों एक दूसरे पे स्ट्राइक करेंगे। और स्ट्राइक करने का जो इलेक्ट्रॉन का स्पीड है, जो इलेक्ट्रॉन का स्पीड है वो क्या हो जाएगा दोस्तों, कम हो जाएगा, मतलब अपोज करेगा। कौन अपोज करेगा, जो बीच में आयंस होंगे, जो एटम्स होंगे, वो क्या करेंगे, इन इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे, अपोज करेंगे। और अपोज करने के कारण जो करंट का फ्लो है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। करंट का फ्लो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और जो ये अपोज करता है, इसी अपोज को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस मतलब रो, जो ये बाधा बीच में जो ये बाधा है, बाधा मतलब दोस्तों जो रोक रहा है, हिंड्रेंस, जो ये हिंड्रेंस है, हिंड्रेंस क्या कर रहा है दोस्तों, अपोज कर रहा है। किसको अपोज कर रहा है, फ्लो ऑफ करंट को। फ्लो ऑफ करंट को क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है। और इसी कारण दोस्तों करंट का जो स्पीड होता है इस कंडक्टर के अंदर क्या हो जाता है, कम हो जाता है, करंट फ्लो होना कम हो जाता है। और जितना हमने यहाँ से करंट, जितना इलेक्ट्रॉन यहाँ से फ्लो होना स्टार्ट हुआ, पूरा यहाँ फ्लो नहीं होता है। इसीलिए जितना हम लोग को जितना करंट हमने स्टार्टिंग में अप्लाई किया हुआ है उतना दूसरे एंड पे पहुंचता नहीं है, because of hindrance, because of बाधा। ओके दोस्तों, ओके तो चलो दोस्तों लाइन वाइज एक एक चीज़ें हम लोग देख लेते हैं। देखो जैसा लिखा हुआ है, there are number of free electron in a conductor, मैं बता चुका हूँ उसके अंदर क्या बहुत नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। When a potential difference apply between the end, दोनों एंड पे मैं क्या लगाऊंगा, पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करूंगा। जैसे ही मैं दोस्तों पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करूंगा तो दोस्तों क्या होगा, पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करने के बाद this direction of motion electron causes the flow of electron, और ये जो एक क्या होगा, इलेक्ट्रॉन को एक डायरेक्शन मिलेगा और इलेक्ट्रॉन को डायरेक्शन मिलने के कारण इलेक्ट्रॉन फ्लो होना स्टार्ट होगा, मतलब उसके साथ ही करंट भी क्या होने लगेगा, फ्लो होना स्टार्ट होगा। बट क्या होगा, moving electron strike the atoms and ions, ions lie along their path, मतलब जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होता था तो उसके बीच में कुछ एटम्स और आयन हो गए और दोनों एक दूसरे पे स्ट्राइक हो गए, मतलब रोक रहे हैं, और such collision cause hindrance, hindrance, hindrance मतलब हिंदी में बाधा बोलते हैं, hindrance to flow of electron and oppose the current, और वो क्या करते हैं, करंट को अपोज करते हैं, इलेक्ट्रॉन को फ्लो होने से रोकते हैं। This hindrance is called resistance of conductor, और इसी हिंड्रेंस को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर। मेरे ख्याल से दोस्तों आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर ये हिंड्रेंस नहीं होता ना, तो अगर मैं जितना यहाँ से इलेक्ट्रॉन फ्लो करवाता दूसरे एंड पे पूरा इलेक्ट्रॉन हमें पूरी तरह से फ्लो होता, तो जितना पर दोस्तों इसका एक तरह से देखो रेजिस्टेंस होना भी ज़रूरी है। क्यों होना ज़रूरी है, अब आगे आप बढ़ोगे, टेंथ में आओगे, इलेवेंथ में आओगे तो मैं आपको बताऊंगा, समझाऊंगा दोस्तों। ओके, बट आपके लिए अभी के लिए बस इतना ही समझना कि ये जो हिंड्रेंस है जो क्या करता है, फ्लो ऑफ करंट को अपोज करता है, कर, फ्लो ऑफ करंट को क्या करता है, अपोज करता है, इलेक्ट्रॉन को फ्लो होने से रोकता है कंडक्टर के अंदर जो होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, this hindrance is called as a resistance of conductor. Okay दोस्तों, तो आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों रजिस्टिविटी। ओके दोस्तों, रजिस्टिविटी, रजिस्टिविटी में दोस्तों जो पहला लाइन दिया हुआ है, at a given temperature the resistance of the conductor depend on its length, area of cross section and material it is the made of. Okay दोस्तों, ये फर्स्ट पॉइंट है रजिस्टिविटी का। दोस्तों मैं समझाता हूँ, डायरेक्ट मैं यहाँ ऐसा लिख देता हूँ, डायरेक्ट एक ही line, R is directly proportion to length, okay, length of conductor and inversely proportion to area of cross section of conductor. दोस्तों देखो मैंने डायरेक्ट लिख दिया, डायरेक्टली प्रोपोर्शन मतलब दोस्तों क्या होता है, चलो मैं ये नीचे आता हूँ, यहाँ, यहाँ बताता हूँ। ओके दोस्तों देखो दोनों, अगर ये देखो ये वाला रिलेशन, ये वाला, ये, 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 ये रिलेशन देखो, ये देखो, हाँ मैंने इसको कैसे पढ़ा, R resistance of the conductor is directly proportional to length of the conductor. Okay, मतलब कहने का मतलब दोस्तों जितना लेंथ बढ़ेगा, जितना लेंथ बढ़ेगा और वायर का लेंथ दोस्तों जितना बढ़ता जाएगा, आपको पता है उसका, उसके अंदर उतना एटम्स बढ़ेगा, उसके अंदर उतना आयंस बढ़ेगा, और जितना एटम्स और आयंस बढ़ेगा उतना ही वो कर, इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, अपोज करेगा। तो दोस्तों जितना देखो, देखो जब इस रिलेशन को, जो ऐसा रिलेशन होता है, ओके, दोनों एक ही जैसा होता है, दोनों जैसे रिलेशन होता है इसको डायरेक्टली प्रोपोर्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शन। डायरेक्टली प्रोपोर्शन मतलब दोस्तों जितना लेंथ बढ़ेगा उतना ही क्या बढ़ेगा, रेजिस्टेंस। जितना लेंथ कम होगा उतना रेजिस्टेंस भी क्या कम होगा, कम, उतना रेजिस्टेंस भी क्या कम होगा। मान लो लेंथ मैंने लेंथ इतना से ले लिया, अब लेंथ इतना सा ले लिया दोस्तों, तो इसके अंदर आयंस भी कम होगा, एटम्स भी कम होगा, आयंस कम होगा, एटम्स कम होगा, तो करंट को रोकने वाला रोकने वाला हिंड्रेंस भी क्या होगा, कम होगा, और इसके कारण रेजिस्टेंस क्या होगा दोस्तों, कम हो जाएगा। इसीलिए जब रेजिस्टेंस कम होता है तो लेंथ भी क्या, लेंथ जब कम होता है तो रेजिस्टेंस भी कम हो जाता है। ओके, जब एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ता है, ऐसे रिलेशन को हम क्या बोलते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो दोस्तों इसको पढ़ना। अब दो, देखो दोस्तों दूसरा रिलेशन देखो, इनवर्स में जो लिखा one upon L, one upon sorry one upon A, one upon A, okay, इस रिलेशन को बोलेंगे resistance of the conductor is inversely proportion to area of area of cross section of conductor. मतलब दोस्तों कहने का मतलब, अब वायर आपको पता है ऐसे ये लेंथ है, अब ये जो बीच में है ऐसे ऐसे, अगर मैं ऐसे ले लेता हूँ, ये वायर का फ्रंट फेस ऐसे ले लेता हूँ, ऐसा ऐसे, ओके ऐसे, ओके दोस्तों। तो अगर दोस्तों ये जितना बढ़ेगा, ये जितना दोस्तों ये जितना इंक्रीज होगा, जितना इंक्रीज होगा उतना देखो आपको पता है कोई भी अगर कॉम्पैक्ट जगह अगर एकदम जगह छोटा हो जाएगा तो वहाँ रेजिस्टेंस को ज़्यादा रोका जाएगा। पर दोस्तों यहाँ देखोगे तो यहाँ एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जब बढ़ता है, बस आप याद रखो दोस्तों, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जितना बढ़ेगा उतना रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जितना बढ़ेगा वहाँ रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, उतना कम हो जाएगा। देखो दोस्तों इसीलिए इसको क्या, कौन सा रिलेशन, ये इनवर्स रिलेशन है। रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम होगा तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। दोस्तों जैसे बोलना आप वैसे बोल सकते हैं, या तो रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होगा, कम होगा दोस्तों। ओके दोस्तों एक बार और बता रहा हूँ, मान लो ये वायर है, अगर लेंथ बढ़ रहा है तो रेजिस्टेंस भी बढ़ेगा, लेंथ कम होगा तो रेजिस्टेंस भी कम होगा। बट एरिया, अब ये मान लो ये वायर का ये ऐसे ये, ओके, तो दोस्तों ये जितना बढ़ेगा, जितना अगर मान लो देखो आप, आपने कभी ये मस्ती तो किया होगा, आप पानी का एक पाइप ले लो, अगर दोस्तों अब पानी के पाइप को एक साइड पे से रोक देते हो दोस्तों, ऐसे रोक देते हो, दबा के ऐसे रखते हो, मतलब क्या कर रहे हो, अपोज कर रहे हो ना, अपोज कर रहे हो, तो पानी पूरी तरह बाहर नहीं निकल पाता। तो अगर उसके एरिया को बढ़ा दो, आप एरिया को मान लो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को और बढ़ा दो, तो पानी आराम से बाहर निकलेगा। क्या निकलेगा, बाहर आराम से निकलेगा दोस्तों, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को बढ़ा दो। उसी तरह दोस्तों रेजिस्टेंस, आप बस इतना याद रखो, जितना रेजिस्टेंस बढ़ेगा, जितना रेजिस्टेंस बढ़ेगा दोस्तों उतना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होगा, कम होगा। जितना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम करेंगे उतना रेजिस्टेंस क्या होगा, बढ़ेगा। तो दोस्तों ये दो रिलेशन, ये दो रिलेशन हो गया, दोनों रिलेशन को इन शॉर्ट में फिर से आपको बता देता हूँ। R is directly proportional to length of the conductor and inversely proportional to area of cross section of conductor. Okay, अब इसको मैं सॉल्व करके आपको दिखा देता हूँ। R R is directly proportional to length of the conductor and inversely proportional to area of cross section. दोस्तों ये सब आपके लिए नया आ रहा है, तो जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे समझते जाओ। जब दोस्तों मैं प्रोपोर्शनल का साइन हटाता हूँ, ये प्रोपोर्शनल का साइन है, जब प्रोपोर्शनल का साइन हटाता हूँ दोस्तों यहाँ दो चीज़ लगता है, एक इक्वल लगेगा और दूसरा कांस्टेंट लगेगा। तो प्रोपोर्शनल का साइन मैंने हटा दिया तो यहाँ इक्वल लग गया और एक कांस्टेंट के लिए मैंने ये ले लिया। ओके दोस्तों, ओके। अब और इसी को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, अभी बताता हूँ मैं, पहले ये लिख लेते हैं। एक मैंने इक्वल लगा दिया और एक कांस्टेंट का साइन लगा दिया, और आगे क्या है हमारा एल अपॉन ए, हमारा क्या है एल अपॉन ए। ओके दोस्तों, अब इसको पूरी तरह से मैं लिख लूँ एक बार ऊपर, क्या क्या दोस्तों हमारा फाइनली बन गया आर इक्वल एक कांस्टेंट का साइन और आगे का हमारा एल अपॉन ए। जैसे ही मैंने प्रोपोर्शनल का साइन हटाया वैसे ही ये बन गया। ओके दोस्तों, और इस, इस, इसी को, इसी को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, रजिस्टिविटी ऑफ द मटेरियल। क्या बोलते हैं दोस्तों, रजिस्टिविटी ऑफ द मटेरियल। क्या बोलेंगे दोस्तों, रजिस्टिविटी ऑफ मटेरियल। अब दोस्तों अगर मुझे इसका आ, र-, आपको पता ही है अभी जो टॉपिक हम देख रहे हैं टॉपिक कौन सा, रजिस्टिविटी है। अगर मुझे इसका यूनिट बनाना है दोस्तों तो यूनिट कैसे बनाएंगे, चलो मैं बना देता हूँ यूनिट, आपको बना के बताता हूँ दोस्तों, बुक में नहीं दिया पर मैं आपको बताऊंगा। अब ये हमारा, इसको क्या बोलेंगे, रजिस्टिविटी ऑफ मटेरियल। क्या बोलेंगे दोस्तों, रजिस्टिविटी ऑफ मटेरियल। अब मैं इसको कैसे बनाऊंगा, R A, R A divide में था, इक्वल की साइड है तो मल्टीप्लाई हो गया, ए एल ऊपर था, इक्वल की साइड आया तो नीचे चला गया, मतलब मल्टीप्लाई में था, इक्वल की साइड है तो डिवाइड में चला गया। अब बचा रजिस्टिविटी, इसको क्या बोलेंगे, resistivity of material equal R into A upon L. Okay दोस्तों, अब मैं फिर से इसको लिखता हूँ, क्या बना हमारा, resistivity of material equal R A upon L, ये फाइनल बन गया। अब मुझे इसका यूनिट बनाना है, रजिस्टिविटी ऑफ मटेरियल का यूनिट बनाना है। आर, आर रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस का यूनिट क्या होता है दोस्तों, ओहम। क्या होता है, ओहम। एरिया का यूनिट आपको पता है क्या होता है, मीटर स्क्वायर। एरिया का यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर। लेंथ किसमें मेजर करते हैं, मीटर में। किसमें करते हैं, मीटर में। देखो एक मीटर और यहाँ से एक मीटर क्या हो गया, कैंसल। तो दोस्तों क्या बचा, यहाँ नीचे का एक मीटर था कैंसिल हो गया, ऊपर एक, एक क्या बचा, ओहम बचा और एक मीटर बचा, ओहम और मीटर। तो दोस्तों इसीलिए, इसीलिए the unit of resistivity in SI unit is ohm metre. इसीलिए क्या हो गया ये ओहम मीटर। क्या हो गया दोस्तों, ohm metre. Okay, resistivity is a specific property of material and different material और डिफरेंट रजिस्टिविटी। हर मटेरियल की रजिस्टिविटी क्या होती है, अलग अलग होती है दोस्तों। ओके दोस्तों, इतना आपको समझ में आ गया होगा, अच्छे से मैंने बता दिया। ओके तो दोस्तों आप अच्छे से समझना, एक ही चीज़ याद रखना कि जो कंडक्टर के अंदर जो भी हिंड्रेंस होता है, जो इलेक्ट्रॉन को करंट को अपोज करता है आगे बढ़ने से, उसे हम क्या बोलते हैं, कंडक्टर। एंड रजिस्टिविटी मतलब कि हमारा रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर, रेजिस्टेंस हमेशा किस पे डिपेंड रहता है, लेंथ पे डिपेंड रहता है एंड एरिया क्रॉस सेक्शन पे। ये पहला पॉइंट हो गया। और दूसरा इसको डिराइव कर दो। आइए दोस्तों जो मैंने लाइन बोला है ना उसको लिख देना, जैसे मैंने बोला आर इस ये वाले के लिए डायरेक्ट ये दोस्तों ये पूरा लिख देना, आपके लिए अच्छा हो जाएगा, एक्स्ट्रा पॉइंट हो जाएगा दोस्तों। ये, ये ऐसे मैं लिखता हूँ ये वाला। Okay, R is directly proportional, जो ऊपर है उसको मैंने डायरेक्टली बोला, R is directly proportional to length of the conductor and inversely proportional to area of cross section. If length of the conductor is increases the resistance also increases. Length अगर इंक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस भी क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। If area of cross section decreases, area of cross section क्या डिक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस will be increases. Okay, अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होगा, डिक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस क्या होगा, इंक्रीज, क्योंकि वो दोनों के बीच में रिलेशन दोस्तों क्या इनवर्स रिलेशन, एक ऊपर एक क्या है नीचे है दोस्तों। ओके, आप मैंने इसका आपको बता दिया कि कैसे ऐसा यूनिट कैसे फाइंड करते हैं दोस्तों, ये भी मैंने आपको फाइंड करके बता दिया। ओके, तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।